तो अभी के टाइम पर आप INSTAGRAM और यूट्यूब पे देख रहे होंगे कि omegle क्रिएटर बढ़ चुके हैं, पर जो omegle क्रिएटर है उनको एक बात ज़रूर पता है कि omegle की वीडियो को रिकॉर्ड करना ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, उसको एडिट करना ज़्यादा मुश्किल काम है। और omegle video में वो काम ही सबसे मेन है, क्योंकि उसके बिना आपकी वीडियो अट्रैक्टिव नहीं लगने वाली है। सिंपल वीडियो कौन ही देखेगा, पर लोग क्या करते हैं उसको एडिट तो करते हैं पर सिंपल करते हैं, वो जो छोटे छोटे इफेक्ट होते हैं वो डालना भूल जाते हैं, जिनसे आपकी वीडियो अट्रैक्टिव नहीं बनती, मतलब व्यूअर ज़्यादा देर नहीं देख पाते। तो मैं अपने इस चैनल पे उसी छोटे छोटे इफेक्ट्स के बारे में आपको बताता हूँ। तो आज मैं बताने वाला हूँ ब्लिंक इफेक्ट के बारे में, जो कि आपने देखा होगा omegle की वीडियो में ऐसा। तो आज की इस वीडियो में इस इफेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ कि आप इसको कैसे एडिट कर सकते हैं अपनी वीडियो के लिए, चाहे आपके पास फ़ोन हो, लैपटॉप हो, कंप्यूटर हो, तीनों के लिए वीडियो कंफर्टेबल है, तीनों में ये काम हो सकता है। तो बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपके पीसी या लैपटॉप में जो भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर हो उसको आपको ओपन कर लेना है, मतलब जिससे आप एडिट करते हो। तो मैं तो एडिट करता हूँ वंडरशेयर फिल्मोरा, तो सिंपल उसको ओपन कर लेता हूँ, न्यू प्रोजेक्ट, और यहाँ पर आपको अपनी omegle की वीडियो को इंपोर्ट कर लेना है। तो मैंने एग्जांपल के लिए अभी एक छोटा सा रिकॉर्ड किया है, ये इसको सिंपल अपने ट्रैक में ऐड कर लेना है। तो एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने डिलीट कर दिया है। तो मान लो कि आपकी वीडियो है जिसके ऊपर आपको ब्लिंक इफेक्ट लगाना है, तो पूरी वीडियो में तो आप इफेक्ट लगाने नहीं वाले हो। तो मान लो कि ये बीच का पार्ट है, इस पर आपको इफेक्ट लगाना है, इस बीच वाले पार्ट पे। पर ब्लिंक इफेक्ट लगाने का मजा बिना म्यूजिक के नहीं है, तो पहले म्यूजिक लेके आता है। अब तक अगर आप अपनी omegle video में म्यूजिक का यूज़ नहीं करते थे तो करा करो, बिना म्यूजिक के omegle video परफेक्ट नहीं लगती। तो सिंपल पहले मैं अपने म्यूजिक को इम्पोर्ट कर लेता हूँ। तो मैंने एग्जाम्पल के लिए ये वाला गाना ले लिया है, इसका नाम है तूने और रंगीले, मैं आपको सुना देता हूँ।
तूने ओ रंगीले कैसा जादू किया। तूने ओ रंगीले
तो ये गाना मैं यूज़ करने वाला हूँ अभी के लिए। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि अगर आप ये गाना लगाएंगे तो कॉपीराइट नहीं आएगा क्या, तो नहीं आने वाला है, मैंने किया है ऐसी जगह से डाउनलोड है। अगर आप भी अपनी omegle वीडियोस के लिए ऐसे कॉपीराइट फ्री सॉन्ग्स को डाउनलोड करना चाहते हैं तो एक बार ये वाली वीडियो चेकआउट कर लेना, मैंने इसमें बता रखा है स्पेशली omegle वीडियोस के लिए। तो सिंपल इसको अपनी म्यूजिक वाली ट्रैक में ऐड करते हैं।
तूने ओ रंगीले कैसा जादू किया।
तो हमें जितना चाहिए वो ले लेते हैं, या आगे का पार्ट एक्स्ट्रा है तो इसको डिलीट कर देते हैं, डिलीट, और इसको लगाते हैं यहाँ। और आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जहाँ से बीट चालू हो वहीं पे ब्लिंक इफेक्ट आए, क्योंकि उससे वीडियो अट्रैक्टिव लगती है। तो ये आप देख सकते हैं ये जो बीट है यहाँ पर ऊपर हो रही है, तो आगे का एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट कर देते हैं, इतना डिलीट। इतना काम करने के बाद में आपको जूम करना है जहाँ पर आपको ब्लिंक इफेक्ट लगाना है। अगर ऐसे सिंपल में आप ब्लिंक इफेक्ट लगाते हो तो मज़ा नहीं आने वाला है। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है, आपको अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में क्रॉप का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर चले जाना। सिंपल इसको क्रॉप करता है। अब जैसे मान लो कि ऊपर कोई लड़की आई, क्योंकि omegle में लड़कियों से ही व्यूज़ आते हैं, तो सिंपल उसको वहाँ ले गए, ओके। तो आपका आधा से ज़्यादा काम तो यहीं हो गया। इतना करने के बाद में आपको कलर्स वाले ऑप्शन पे जाना है लेफ्ट में ऊपर। अगर आपका एडिटिंग सॉफ्टवेयर में नहीं है तो गूगल क्रोम पे जाके एक ब्लैक स्क्रीन को डाउनलोड कर लेना और एक वाइट को। तो ये करने के बाद में आपको करना क्या है, वाइट स्क्रीन को अपनी लेयर पे ऐड कर देना यहाँ पर, जहाँ से आप ब्लिंक इफेक्ट लगाने वाले हो वहाँ से स्टार्ट कर देना। ये देखो मैंने यहाँ से स्टार्ट किया है, क्योंकि हम इस पर ब्लिंक इफेक्ट लगाने वाले हैं। इस पर आपको डबल क्लिक करना है और आप कोई भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो आपको कंपोजिशन का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर देना।
और यहाँ से जो इसकी ओपेसिटी इसको ज़ीरो कर देना है, ये हो गया ज़ीरो, ओके। इतना करने के बाद में आपको ब्लैक स्क्रीन को सिलेक्ट करना है और इसके बराबर में उसी को लगा देना है इतना। तो इतना काम हो गया। तो अभी जो पीछे वाला पार्ट है दो स्क्रीन का, इसको आपको डिलीट कर देना है। तो पहले इनको डिलीट करता है। यहाँ से जो पार्ट है वो एक्स्ट्रा है, तो दोनों को सिलेक्ट किया, कट और डिलीट। तो अब आपको देखो ऊपर छोटी छोटी लाइंस दिखाई दे रही होंगी, तो आपको क्या करना है, सिंपल ये रेड लाइन को वहाँ लेके जाना है ऐसे, और इस लाइन को आपको एकदम जूम कर लेना है, ये नहीं कि आप छोटी में कट लगा दो। तो जूम करने के बाद में आपको इन दोनों को सिलेक्ट करना है, एक कट यहाँ, दूसरा कट दूसरी लाइन पे, तीसरा ऐसे, और ऐसे आपको लगाते जाना है जहाँ तक आप इफेक्ट रखना चाहते हैं। तो मैं फटाफट लगा देता हूँ।
Ten seconds later.
तो पूरे कट लगाने के बाद में सिंपल आपको करना क्या है, एक ब्लॉक के बाद में दूसरे ब्लॉक को डिलीट कर देना है। अब जैसे ये ब्लैक वाला बॉक्स है, इसको पहले को रहने देते हैं, दूसरे वाले को डिलीट कर देना है। फिर ऐसे आपको करते जाना है डिलीट। मैं तो अपनी वीडियो में ऐसे ही बनाता हूँ blink effect, आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं। ये लो काम कंप्लीट हो गया। अब आपका जो blink effect है वो कंप्लीट हो चुका है। ये देखो मैं आपको एक बार चला के दिखाता हूँ। तो ये आपने देखा आपका blink effect क्रिएट हो चुका है। ये देखो बीच में blink effect आया। मैंने इसको छोटा ही बनाया सिर्फ आपको एग्जांपल देने के लिए। आप इसको कितना भी क्रिएट कर सकते हैं और जहाँ चाहो वीडियो के बीच में वहाँ क्रिएट कर सकते हैं। तो अब चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर और आपको वहाँ पर बताता हूँ कि वहाँ के एडिटिंग सॉफ्टवेयर में आप इसको कैसे लगा सकते हैं। blink effect को बहुत ही ईजी है। तो चलते हैं। तो आपके फ़ोन में जो भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर हो उसको आपको ओपन कर लेना है। मेरे पास है वी एन ऐप न्यू प्रोजेक्ट, और यहाँ पर मेरे फ़ोन में कोई omegle video नहीं थी तो मैंने एग्जाम्पल के लिए ये वाला वीडियो ले लिया। गूगल एडसेंस का मैंने बनाया था एक बार। तो यहाँ पर blink effect लगाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सिंपल आपको एफ में जाना है, आपके पास कोई भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर हो ये इफेक्ट आपको ईजिली मिल जाएगा। और फ़ोन में आपको ब्लिंक के दो इफेक्ट मिल जाते हैं, ब्लैक और व्हाइट। तो जो आप लेना चाहो वो ले सकते हैं। सिंपल ब्लैक वाले पे क्लिक करते हैं और अपनी पूरी वीडियो में जहां आप ये इफेक्ट लगाना चाहते हैं वहां लगा सकते हैं। सिंपल आपको एडजस्ट कर देना है। अब जैसे मुझे यहाँ पर लगाना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। ये देखो मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, आपको blink effect दिख जाएगा। ये देखो मोबाइल में इतना ईजी है करना और पीसी में थोड़ा हार्ड है।
तो कुछ इस तरीके से आप इफेक्ट को यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो से अगर कुछ हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे मेरी नेक्स्ट वीडियो में।
तूने ओ रंगीले कैसा जादू किया, पिया पिया बोले मत वाला किया। तूने।